Hello viewers, welcome back to our channel. Guys, आपको स्क्रीन पर कुछ सेंटेंसेस दिख रहा होगा। ये सेंटेंसेस को पहले आप देखो, उसके बाद आप खुद में सोचना क्या आप अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस का यूज़ नहीं करते। अंधेरा हो रहा है, वह नर्वस हो रहा है, चाय ठंडी हो रही है, वह हैरान हो रहा है, उसकी शादी हो रही है, मुझे चक्कर आ रहा है, पानी गर्म हो रहा है, ठंडा हो रहा है, यह पुराना हो रहा है, आजकल आजकल वह पैसे कमा रहा है, रोहन कमज़ोर हो रहा है, कीमत बढ़ रही है, सुबह हो रहा है, तुम बूढ़े हो रहे हो, वह मोटी हो रही है, तुम जवान हो रहे हो। ऐसे सेंटेंसेस क्या आप अपनी डेली लाइफ में यूज़ नहीं करते? खुद में सोचो, उसके बाद ही आप ये वीडियो को देखना। गाइस, मैं अगर बोलूँ तो मैं ऐसे सेंटेंसेस तो बहुत ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ जहाँ पर चेंज ऑफ स्टेट को दिखाया जाता है, यानी कि पहले वो चाय गर्म थी, अब ठंडी हो रही है, यानी कि ऐसे सेंटेंसेस हम अपनी डेली लाइफ में बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं और इसका यूज़ हम करते हैं और ये बनाया जाता है गेट की हेल्प लेकर। अब क्या एज इट इज़ हम गेट का यूज़ करते हैं अपने डेली यूज सेंटेंसेस में? जी नहीं। आप जब ऐसे सेंटेंसेस बोलोगे तो गेट का यूज़ किस तरीके से करना है आज वो तरीका मैं बताऊंगी। और बिलीव मी, ये सारे सेंटेंसेस अगर आप सीख जाते हो ना, यानी कि आप जो अपने प्रैक्टिकल कॉन्वर्सेशन में इंग्लिश बोलते हो वो आप बहुत ही आसानी से बनाने लगोगे। देखिए, गेट का यूज़ हम वहाँ करते हैं जहाँ पर हम चेंज ऑफ स्टेट की बात करते हैं, यानी कि अवस्था में परिवर्तन हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल, अंधेरा हो रहा है, इट मीन्स पहले वो उजाला था, पहले शाम, पहले सुबह हुई, उसके बाद क्या हुआ, दोपहर हुई, शाम हुई, शाम के बाद धीरे धीरे अंधेरा हो रहा है, यानी कि सुबह से रात तक होने का, अंधेरा होने का एक प्रोसेस चलता है, एक स्टेट ऑफ आपका अवस्था में परिवर्तन होता है, बदलाव होता है। और जब भी आपके स्टेट ऑफ चेंज होती है ना, जब भी आप चेंज ऑफ स्टेट को दर्शाते हो तो वहाँ पे आपको गेट का यूज़ करना होता है। गेट का फोर्थ फॉर्म का यूज हम करते हैं गेटिंग, बिकॉज ये हमारा सेंटेंसेस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस कर रहा है, तो अब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में तो वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज किया जाता है। तो अंधेरा हो रहा है, इसे हम बोलेंगे it's, it's getting dark, it's getting dark. अब आप बताओ, यहाँ पर हम इसे अगर गेटिंग का यूज नहीं करते, ठीक है, यहाँ पर अगर हम गेट का यूज नहीं करते तो क्या हम डार्क में आईएनजी लगा देते, डार्किंग बोलते, इट्स, इट्स डार्किंग? जी ये गलत हो जाएगा। डार्क हमारा कोई वर्ब नहीं है, कोई मेन वर्ब नहीं है, इसलिए यहाँ पर होना यानी कि पहले उजाला थी, अब एक प्रोसेस में चेंज हुआ और अब क्या हुआ, अंधेरा हो रहा है, यानी कि चेंज ऑफ स्टेट हो रहा है, इसलिए हम लोगों ने वहां पर गेटिंग का यूज किया। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है चाय ठंडी हो रही, यानी कि चाय को पहले हमने उबाला था, वो गर्म था, अब धीरे धीरे वो ठंडा हो रहा है, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे tea is getting cold, tea is getting cold. Okay, तो जब भी आपका चेंज ऑफ स्टेट को दर्शाओगे तो वहां पे आपको गेट का यूज करना होगा। यह कपड़ा पुराना हो रहा था, यानी कि जब आपने खरीदा था तो वो नया था, अब वो पुराना हो रहा है। एक एक सेंटेंस साथ तुरंत फ्रेम करते करते हुए मेरे साथ चलो। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करें तुम बूढ़े हो रहे हो, यानी कि पहले तुम जवान थे, अब बूढ़े हो रहे हो, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे you are getting you are getting old तुम बूढ़े हो रहे हो you are getting old सुबह हो रहा है, यानी कि पहले रात थी, अब क्या हो रही है? सुबह हो रही है। तो हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे it's getting morning it's getting morning सुबह हो रहा है it's getting morning okay तो हमारा सेंटेंस हो गया it's getting morning यानी कि सुबह हो रहा है, इसी तरह से दोपहर हो रहा है it's getting afternoon शाम हो रही है it's getting evening रात हो रही है it's getting dark okay तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट है आ, रोहन कमज़ोर हो रहा है यानी कि रोहन में पहले बहुत ही शक्ति थी अब क्या हो रहा है वो कमज़ोर हो रहा है ठीक है? तो हम ये सेंटेंसेस को कैसे बोलेंगे? हम बोलेंगे Rohan is getting Rohan is getting weak Rohan कमज़ोर हो रहा है Rohan is getting weak okay चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, कीमत बढ़ रही है, यानी कि पहले कीमत में कमी थी, पहले कीमत कम था, अब क्या हो रहा, बढ़ रहा है। ओके तो हम ये सेंटेंसेस को बोलेंगे प्राइस प्राइस is getting अब देखिए गेटिंग यहाँ तो बढ़ने के लिए हमने यहाँ पर क्या हुआ, एक चेंज ऑफ़ स्टेट हो रहा है, इसलिए हमने गेटिंग का यूज़ किया। और जब ऊपर कोई चीज़ बढ़ता है, जैसे कीमत ऊपर बढ़ने की बात कर रहे हो तो वहाँ पे हमेशा प्रीपोजिशन का यूज़ किया जाता है अप का, है ना? ऊपर के सेंस में हम अप का यूज़ कर रहे हैं। तो कीमत बढ़ रही है, यानी कि कीमत पहले नीचे थी, अब बढ़ रही है। तो हम बोलेंगे price is getting up okay वैसे ही ठंड हो रही है मतलब पहले गर्म था, मौसम जो था पहले गर्म था, अब ठंड हो रहा है। तो हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे it's getting cold it's getting cold वैसे ही गर्म हो रहा है तो हम बोलेंगे it's getting hot okay चलिए नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट है पानी गर्म हो रहा है। अब पानी गर्म हो रहा है, क्या बोलेंगे? ये सेंटेंस आप अभी फ्रेम करो और अभी इसका आंसर कमेंट में देना ओके चलिए नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्या है। सो गाइस नेक्स्ट है हमारा वह मोटी हो रही है, यानी कि पहले वो पतली थी, अब क्या हो रही है? मोटी हो रही है। तो हम क्या बोलेंगे? वह यानी कि she she is getting fat she is getting fat आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा, हम यहाँ पर जो भी वर्ड का यूज़ कर रहे हैं, मोटा होना, गर्म होना, जो भी वर्ड का यूज़ कर रहे हैं, वो हमारा मेन वर्ब बिल्कुल नहीं है है ना? आप नोटिस करो, जैसे यहाँ पर फैट है, यहाँ कोल्ड कोल्ड है, यहाँ अप है, या फिर वीक मॉर्निंग ओल्ड यहाँ पर कोल्ड डार्क ये जो वर्ड्स का आपने यूज़ किया, क्या ये मेन वर्ब है? ये मेन तरीके से एक्शन कर रहे हैं क्या सेंटेंसेस में? नहीं, ये बस हम उसकी अवस्था को दिखाने के लिए हम इनका यूज़ कर रहे हैं। हालाँकि यहाँ पर एक्शन हो रहा, गेटिंग होने का एक्शन हो रहा, और होने का मीनिंग ही होता है हमारा गेट, होना मीन्स होता है गेट, या फिर बी मतलब भी होता है होना। जहाँ पे आप गेट का यूज़ करते हो वहाँ पे हम बीइंग का भी यूज़ कर सकते हैं, गेटिंग के जगह हम बीइंग का भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, जैसे नेक्स्ट सेंटेंस है, मुझे चक्कर आ रहा है, यानी कि पहले मैं ठीक थी, अब मुझे चक्कर आ मुझे चक्कर आ रहा है। अब ये सेंटेंसेस में होने का बात नहीं हो रहा है कि मुझे चक्कर हो रहा है, हम बोल रहे हैं मुझे चक्कर आ रहा है, तो ये सिंपली बनेगा I am feeling dizzy, यानी कि मैं फील कर रही हूँ, मैं चक्कर जैसा मुझे फील हो रहा है। ठीक है, तो मैं बोलूँगी I am feeling dizzy, चक्कर आना यानी कि डिजी। ओके, तो यहाँ पर गेट का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर चेंज ऑफ स्टेट को नहीं दिखाया जा रहा। नेक्स्ट है, वो आजकल पैसे कमा रहा है, यानी कि पहले वो पैसे नहीं कमाता था, वह आजकल पैसे कमा रहा है, यानी कि ये अभी चल रहा है। और एक चीज़ याद रखिएगा, मैंने गेट पे अलग से वीडियो बना रखी हूँ। जब हम बात करते हैं अर्न की, अर्न मतलब होता है कमाना, या फिर बात करते हैं अंडरस्टैंड की, अंडरस्टैंड का मतलब होता है समझना, या बात करते हैं हम बाय की, बाय मतलब होता है खरीदना, या फिर ऐसे बहुत सारे वर्ड्स होते हैं फाइंड का, रिसीव का, ये जो वर्ड्स का यूज़ करते हैं ना अपने डेली लाइफ में, इसकी जगह इन सबको रिप्लेस कर बस एक वर्ड हमारे आ जाते हैं गेट, जो कि बहुत ही एडवांस साउंड करते हैं। यानी कि जहाँ पे आप रिसीव का, अर्न का, अंडरस्टैंड का, बाय का, फाइंड का, ऐसे बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, इनका यूज़ जहाँ पे करते हो उसको हटाकर अगर आप वहाँ पर गेट का यूज़ कर देते हो ना, काफ़ी एडवांस साउंड करेंगे और आपके सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट होंगे। अगर हम इसे सेंटेंसेस को ऐसे बनाएंगे, वह आजकल पैसे कमा रहा है, तो हम जानते हैं कमाने को हम क्या बोलते हैं, अर्न बोलते हैं। तो हमारा सेंटेंस कुछ इस तरीके से होगा, he is earning. Earning बोलेंगे ना, कमाने के लिए हमने तो याद किया अर्निंग का यूज करते हैं, अर्निंग मनी नावडेज। लेकिन मैंने अभी आपको बताया कि आप जहाँ पे अर्न, बाय इन सब वर्ड का यूज़ करते हो ना, वहाँ पे हम गेट का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि अर्निंग की जगह हम क्या यूज़ कर सकते हैं, गेटिंग। तो भी हमारा सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट, वो भी एडवांस साउंड करेंगे। जो एडवांस लर्नर होता है ना, वो इन सब वर्ड का यूज़ नहीं करते, बल्कि गेट का यूज़ करते हैं। गेट का यूज़ करोगे तो आपकी english में बहुत ही फ्लुएंसी आएगी। He is getting money nowadays मतलब वो आजकल पैसे कमा रहा है, तो अर्निंग को रिप्लेस कर हमने गेटिंग का यूज कर दिया। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा मैं नर्वस हो रही हूँ, यानी कि मैं पहले ठीक थी, अब नर्वस हो रही हूँ, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे I am getting, I am getting nervous, I am getting nervous, मैं नर्वस हो रही हूँ, I am getting nervous. Okay, वह हैरान हो रहा है, यानी कि पहले वो ठीक था, अब हैरान हो रहा है, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे he is getting shocked, he is getting shocked, वह हैरान हो रहा है, he is getting shocked. ठीक है, आ, तुम जवान हो रही वैसे ये सेंटेंसेस को आप फ्रेम करना। ओके गाइज, अगर आप हमें इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पे या टेलीग्राम पर ज्वाइन करना चाहते हो तो आप बिल्कुल कर सकते हो। हमारा फेसबुक चैनल का नाम है PRi English Classes, जो कि हमारा यूट्यूब चैनल का नाम है, सेम हमारा फेसबुक चैनल का भी नाम है। जो हमारे चैनल का नाम है वही हमारा फेसबुक चैनल का नाम है, यही हमारा इंस्टाग्राम चैनल का भी नाम है और यही हमारा टेलीग्राम चैनल का भी नाम है। तो आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पर फेसबुक पे आपको ये कंटेंट करवाया जाएगा, इंस्टाग्राम पे आपको रील्स मिल जाएंगे, जैसे डेली यूज सेंटेंसेस हो गए, स्ट्रक्चर्स हो गए, इन सब की रील्स आपको मिल जाएगी। और टेलीग्राम पर आपको इन सब की पीडीएफ में पीडीएफ मिल जाएगी, तो आप हमें सब जगह ज्वाइन कर सकते हो। तो अब नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, मुझे आइसक्रीम दिलवा दो। अब यहाँ पर दिलवाने की बात करें, यानी कि खरीद कर दिलवा दो, तो ये सेंटेंसेस को इस तरीके से बनाया जाता है, get me an ice cream. इस तरह से आप बोल सकते हो मुझे एक किताब दिला दो, गेट मी अ बुक, या फिर मुझे कुछ पैसे दिलवा दो, get me some money. Okay, तो दिलवा दो, दिलवाने के लिए हम गेट का यूज़ करते हैं। ओके, उसके बाद मुझे यानी कि मी क्या दिलवा दो, ice cream and ice cream. Okay, जाओ मेरे लिए एक गिलास पानी लेकर आओ। यहाँ पे आप किसी को ऑर्डर दे रहे हो, जाओ और मेरे लिए एक गिलास पानी लेकर आओ, तो जाओ यानी कि go and get me a glass of water, get me a glass of water. जाओ और मेरे लिए एक गिलास पानी लेकर आओ, go and get me a glass of water. Okay, तो यहाँ पर गेट का यूज इस तरीके से किया जाता है। जाओ वहां से एक कुर्सी लाओ, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा। तो गाइज ये थे हमारे गेट के यूजेस। अब आप एकदम ऑनेस्टी के साथ बताओ, क्या आप ऐसे सेंटेंसेस का यूज अपने डेली कॉन्वर्सेशन में नहीं करते हो जितने आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं? क्या आप ये सेंटेंसेस का अपने डेली कॉन्वर्सेशन में यूज नहीं करते हो? बिल्कुल करते हैं, हम, मैं करती हूँ, बहुत सारे लोग करते हैं, आप भी करते होंगे। कोई सेंटेंसेस ऐसा नहीं है जो हम यूज़ नहीं करते हैं। तो ये सेंटेंसेस को जहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ये सारे सेंटेंसेस आपको फ्रेम करने हैं बिना वीडियो को देखे, और जो मैंने होमवर्क दिया उसे भी ज़रूर फ्रेम करके मुझे चेक करवाने हैं। ओके, और आप हमें ज्वाइन कर सकते हो। इसकी पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा। आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। ओके, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, हमें पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को फॉलो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि रोज आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन ठीक आठ बजे आपको मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। Till then bye bye, take care.